पहले अपनों से बात करने का मसा ही कुछ और था क्यूंकि वहों मुबाइल या इंटरनेट नहीं बलकि चिठ्थियों का दौर था चिठ्थियों के कारण पहले लोगों में रिष्टों का मोल था ना कि आजकल की तरह हर जगा हला बोल था पहले लोगों के बीच रिष्टा कभी नहीं पड़ा कमजोर था क्यूंकि उस समय सिर्फ दूरियां थी ना कि मुबाइल और इंटरनेट का शोर था पोस्ट कार्ड सिर्फ एक कागस नहीं यादों का पिटारा हुआ करता था लिखने के लिए जगा कम पड़ जाती थी पर मन नहीं भरता था पहली सैनिक और उनके परिवार वाले आये दिन डाकिये का इंतजार करते थे क्यूंकि सैनिक अपने जीवित होने का और परिवार अपनी सुक सोविदा का संदेशा चिठियों दोरा देते थे वहाँ चिठियां उनके मुख पर हसी खुशी ले आती थी जो चिठियां उनके गाउं का पुरा हालचल बताती थी जहां मुबायल के टावर्स नहीं पहुंच पाते वहाँ चिठियां पहुंच जाती है यहीं चीसे तो चिठियों की एहमियत बताती है पहले चिठियां लिखते लिखते हातों पर स्याही लग जाती थी पहले चिठियों से लिखने वाले की खुश्बू आती थी कुछ चिठियां स्याही से नहीं बल्कि आंसूँ से लिखी जाती है क्यूंकि वह लब्स तूटे हुए दिलों से निकल कर आती है जो खुशी एक चिठी पढ़ने से मिलती थी वो बात अब messages और video calling में नहीं मिलती Thank you, please like, comment, share this video and subscribe my channel